हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। ये देखिए मैं सामान दिखा रही थी क्योंकि आज मैं थोड़ा सा मार्केट गई थी और यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ चूरमा के लड्डू। उसकी तैयारी की है मैंने। ये मैं बूरा भर रही हूँ। ये बूरा है ना, मेरे पापा के फ्रेंड हैं, वो लाए थे। और यहाँ पे तपेली में मैंने गर्म पानी करने के लिए रख दिया है। और ये मैंने कहा ये जब तक और काम होते हैं ये भी हो जाए। ये देखिए आटा लिया है मैंने। ये भाखरी का आटा होता है। भाखरी का मतलब थोड़ा सा मोटा आटा हो जो बोलते हैं ना, वो। और मैंने इसमें घी का मोयन डाल के इसको अच्छे से मिलाऊँगी, फिर इसको गर्म पानी से गूंदूँगी। और पानी थोड़ा ज़्यादा ही गर्म हो गया था तो मेरे हाथ एकदम से जल सा गया। तो मैं इसको धीरे धीरे मिला लूँ, तब तक पानी की थोड़ी गर्माहट कम हो जाएगी। और गर्म पानी से गूंदने से क्या होता है, ये एकदम से है ना अच्छे से फूल जाता है। इसके जो दाने होते हैं ना, वो बहुत अच्छे से आटा गूंदता है और टाइट ही आटा लगाया जाता है, क्योंकि ढीला आटा लगाएँगे तो सेकने में भी वो टाइम भी लगेगा और उसका कुछ रीज़न होता होगा ना, तभी तो टाइट ही आटा जब से हम लोग मतलब पहले मम्मी बनाती थी, उनका ही देख देख के सीखा है। तो जैसे पूरी कोई भी तलने की चीज़ होती है, उसको ज़्यादातर टाइट ही लगाते हैं। पूरी का आटा भी थोड़ा टाइट ही लगाते हैं और इसका भी। तो अब मैं इसको गूंद ले रही हूँ अच्छे से मिला के। खाली दो ही चीज़ मतलब एक ही चीज़ डाली अभी मोयन और गर्म पानी, इससे ही गूंदेगा। और फिर देखिए मैं इसको कैसे सेक के और वो इसकी मुठिया सी छोटे छोटे पीस करके उनको चपटा करके फिर सेकते हैं तो क्या अच्छे से अंदर कच्चा नहीं रहता है, अच्छे से सिक जाता है। और कभी धीमी आँच, पहले स्टार्टिंग में थोड़ी तेज़ धीमी ऐसे कर करके अच्छे से सेकना पड़ता है। अगर ज़रा सा भी कच्चा रह जाता है ना तो फिर वो लड्डू में स्वाद नहीं आता है। और आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं ये क्यों बना रही हूँ, क्योंकि शुक्रवार है तो शुक्रवार को कुछ ना कुछ मीठा बनता है। अभी तो दो तीन शुक्रवार से शायद मम्मी बाहर से ही मंगवा रही थी, से ही आ रहा था मीठा, क्योंकि रोज़ रोज़ शीरा हर शुक्रवार को तो कुछ चेंज होना चाहिए ना। तो मैंने भी पत, मन में यही सोचा था कि चलो चूरमा के लड्डू बनाते हैं। तब तक मम्मी ने भी बोला कि आज चूरमा के लड्डू बना लो। बोला ठीक है चलो, बहुत दिन से बनाए नहीं है। तो अब मैंने इसमें घी गरम करने के लिए रख दिया। अब मैं एक बर्तन ढूंढ रही हूँ कि इसमें इसको रख भी दूँ और उसी में जो आगे की प्रोसेस होगी ना, बनने से लेके सिकने से लेके बनने तक, मतलब तो वो सब एक ही बर्तन में हो जाए। जितने कम बर्तन हो वही सही रहता है। मैं काम करते टाइम यही ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि ऐसा काम किया जाए ना कि जिसमें बर्तन कम से कम हो।
ऐसा नहीं है कि धोने पर मतलब क्यों फालतू में क्यों, खाली धोना ही नहीं होता, उसके साथ पानी भी जाता है, साबुन भी जाता है, टाइम भी जाता है और मेहनत तो जाती है, वो तो है। तो बहुत सारे काम चीज़ें लग जाती है तो क्यों फालतू में क्यों करने का? तो ये मैंने लिया तो ज़रूर है, पर मैं इसमें नहीं निकालूँगी। मैं किसमें निकालूँगी वो आपको दिखेगा, देखो। मैंने इसमें ये ऐसे चपटे चपटे करके इनको ऐसे डाल देते हैं। ये सिकने में थोड़ा टाइम लगता है। सिकने से लेके अभी मैं वही बर्तन लेने गई होंगी जिसमें निकालेंगे, वो चलनी लेने गई हूँ। और गोंद भी मैंने निकाली है क्योंकि ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना कि घर में होते हुए भी जब कुछ बनाने जाते हैं ना तो एक आध चीज़ अगर अपने ने सामने नहीं रखी ना तो रह जाती है। मेरे साथ तो ऐसा होता है। तो इसलिए मुझे जो जो डालना था मैंने सब सामने रख लिया है, वो आपको अभी दिखता जाएगा। अब ये गोंद भी थी क्योंकि गोंद में है ना, क्योंकि यूज़ भी नहीं होती है ज़्यादातर कुछ ही चीज़ों में होती है और उसका ध्यान भी नहीं रहता है। तो उसको मैंने सबसे पहले निकाल लिया कि नहीं, इसके बिना तो नहीं चलेगा और अच्छे लगते हैं। सादे भी बनते हैं, ऐसा नहीं है, प्लेन बनाओ, कुछ भी मत डालो। पर आज मैंने है ना जो जो सारी चीज़ें थी तो सारी चीज़ें डाल के बना रही हूँ। अब मैं इसको अलट पलट के अच्छे से सेकूँगी। काफ़ी टाइम लग जाता है, ये तो बहुत कम है। जब हमारे यहाँ गणपति आते हैं तो तो बहुत दो ढाई किलो के लड्डू बनते हैं तो बहुत टाइम जाता है। ये तो कुछ भी नहीं है उसके सामने। पहली बार मैं शायद इतने कम लड्डू बना रही हूँ, नहीं तो बहुत सारे लड्डू बनते हैं। और अभी इन सबको मैं बना बना के ऐसे ही रख लूँगी और फिर इनको कूट के फिर वो पीसे जाएँगे मिक्सर में, फिर इनको छाना जाएगा। प्रोसेस भी काफ़ी लंबा होता है। और यहाँ पे देखिए मैंने तोड़ना स्टार्ट कर दिया है इनको। मेरे सारे सिक गए हैं और कुछ अभी बस लास्ट वाला ही कढ़ाई में सिक रहा है। और इसके भी जो पीसेस हैं ना, जो लग रहा था कि अंदर से कुछ कच्चे जैसे हैं, उनको भी मैंने डाल दिया है, वो भी सिक जाएँगे। प्रोसेस थोड़ी लंबी होती है, ये तो अभी क्या वीडियो में देखते हैं तो बहुत जल्दी समझ में आ रहा होगा, पर ऐसा नहीं है। टाइम लगता है, वो तो ये बहुत कम है, इससे बहुत इससे भी ज़्यादा ज़्यादा बनते हैं जब हमारे यहाँ गणपति आते हैं। देखिए मैंने ऐसे पीस लिया है और ऐसे ही पीसती जाऊँगी, छानती जाऊँगी और फिर जो ये देखिए ये मैं छानूँगी और जो इसके जो पीसेस बच जाएँगे ना छन्नी में, इनको भी उसमें डाल के जार में फिर से पीसूँगी, फिर से छानना, बस ये प्रोसेस जब तक पूरा नहीं हो पाएगा तब तक यही प्रोसेस चलेगा। तो ये फिर मैंने इसमें डाल ली है।
और इसके और ये जो बिल्कुल छोटा छोटा होता है और वो बड़े टुकड़ों के साथ अच्छे से पिस जाता है। ये देखिए मेरा सारा पीस लिया है मैंने, मैं आपको दिखा रही हूँ। हाँ ये पूरा इतना है टोटल। अब इसमें बूरा डालूँगी। अभी मेरी गोंद सेकनी बाकी है और तो मैंने सब तैयार कर लिया है। गोंद सेकूँगी और उसको भी इसमें डालना है। ये मैंने घी गर्म करने के लिए रखा। ये देखिए, यहाँ पे है ना गोंद जो मिलती है उसके बहुत छोटे छोटे पीसेस होते हैं, बहुत अच्छे से सिक जाती है। ये इलायची है जो इसमें मैं डाल रही हूँ और ये ड्राई फ्रूट है, काजू बादाम ये हैं और अभी ये किशमिश और ये क्या बोलते हैं चिरौंजी वो है। नारियल नहीं खाते हैं हम लोग, नहीं तो नारियल का भी है। और इसको ढक देना है क्योंकि ये गर्म रहेगा ना उतनी जल्दी अच्छे लड्डू बनेंगे, ठंडा हो जाएगा तो बहुत बिखरेंगे फिर। तो इसको मैंने ढाँक दिया है, जब तक मैं गोंद सेकूँगी तब तक तो बहुत ठंडा हो जाएगा। वैसे मुझे गोंद पहले ही सेक लेनी चाहिए थी, पर मेरे ध्यान बाहर हो गया। मैंने वही बोलते हैं ना, घर में बहुत सारी चीज़ें रहती हैं ना, पर कभी कभी अपने डालना ही भूल जाते हैं। मुझे एकदम से याद आया कि अरे गोंद भी डालनी है, तो अब इसके लिए नहीं तो पहले सिकी होती ना तो ये सब ऐड होके अभी तक मेरे लड्डू बनने स्टार्ट हो गए होते। और अब ये बूरा साइड में मैंने निकाल लिया है, ये गोंद सिक गई है। अब मैं इसको कूट के इसमें मिला लूँगी, बस फिर मेरे लड्डू बनना स्टार्ट हो जाएंगे। आप लोग भी ऐसे ट्राई करना, काफ़ी लोग जानते होंगे जो यहाँ गुजरात से या राजस्थान में ज़्यादा बनते हैं। हाँ, यूपी साइड इस तरह से लड्डू बहुत कम बनते हैं। वहाँ वो चाशनी वाले आटे के, सादे आटे के और वो ड्राई फ्रूट डल के बनते हैं। ये वाले कोई लड्डू नहीं बनाता है जहाँ तक मुझे पता है, और कोई बनाता होगा तो पता नहीं। बहुत अच्छे बनते हैं, जल्दी भी बन जाते हैं। जल्दी तो क्या है, कोई भी चीज़ है किसी में कम टाइम लगता है, किसी में ज़्यादा लगता है। तो टाइम का तो अपने लोग, हम हाउस वाइफ टाइम का हिसाब नहीं रखते हैं ना ज़्यादातर चीज़ों में, बनाने से मतलब है। जो चीज़ें सबको पसंद होती हैं वो बना ही लेते हैं, टाइम कितना लगता है उसका कोई वो नहीं है। तो ये देखिए मैंने इसमें बूरा ऐड किया है। अब घी की और ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इतने में नहीं बनेंगे, वो दिख रहा है सूखा सूखा। और जब अपने दोनों हाथ ख़राब हो ना तो ज़रूर ऐसा लगेगा कि कहीं से बाल चिपक गया है या कहीं खुजली सी आ रही है। मेरे साथ तो ऐसा होता ही है। मेहंदी लगाने बैठूँ ना तो भी ऐसा होता है, या कुछ भी अपने दब हाथ ऐसे बिज़ी हो ना किसी काम में तो ज़रूर कुछ ना कुछ फील होता है कि ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। और ये जो कढ़ाई में घी है वही मैं डाल लूँगी, क्योंकि ये वाला घी फिर जब यूज़ करते हैं ना रोटी में या किसी चीज़ में तो उसमें अलग सी स्मेल आती है, तो इसका यूज़ लड्डू में हो जाएगा तो अच्छा रहेगा। अभी तो बूरे में बहुत सारी गांठें सी है ना, तो मैं उनको तोड़ रही हूँ।
और ये बूरा भी, बूरा के बनाए हैं, इसके लिए थोड़े सफ़ेद लग रहे हैं। अगर गुड़ के जो बनते हैं ना, वो लड्डू बहुत लाल लाल होते हैं, वो कभी उसके भी बनाऊँगी, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। पर ये बूरा भी थोड़ा कुछ ज़्यादा ही सफ़ेद सा था, नहीं तो दो हमारे जो आगरा में मिलता है ना, उसका कलर थोड़ा अलग भी होता है। और ये लड्डू बनाने मैंने स्टार्ट कर दिए हैं, पर अभी नहीं बन पा रहे हैं लड्डू, और घी डलेगा इसमें। तो ये घी डाला है, और सबसे पहले भोग के ही बनेंगे, क्योंकि लक्ष्मी जी के लिए बन रहे हैं तो फिर, और नहीं भी बनते हैं तो घर में कुछ भी मीठा बनता है तो सबसे पहले भगवान के लिए निकाला जाता है, शीरा हो या कुछ भी हो। तो आज तो खैर स्पेशली उनके लिए बन रहे हैं। और मैं वीडियो का भी एंड करूँगी इसी के साथ ही। तो जो भी मेरे वीडियो पे नए हैं और या पुराने जो भी हैं तो मेरे वीडियो को ऐसे ही देखते रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और इसको मैंने है ना इकट्ठा कर दिया है, इसके लिए ठंडा नहीं हो। और मैंने लड्डू बनाना स्टार्ट किए हैं। ये तो दोनों हाथ से बन जाते हैं और ये थोड़ी ताकत लगानी पड़ रही है क्योंकि ये चूरमा एकदम बिखरा, बिखर जाता है ना तुरंत, ऐसा तो है नहीं चाशनी है जो चिपकेगा। मैं कोई बर्तन ढूंढ रही हूँ कि ऊपर से कोई ऐसा बर्तन दिख जाए जिसमें मैं लड्डू रख दूँ, पर कुछ दिखा नहीं है। तो मैंने ड्रॉअर में से निकाली है कटोरी। अब मैं इसमें सबसे पहले बना के रखूँगी, उसके बाद घर के मतलब जो अलग से रखने के लिए जो होगा ना जिसमें रखूँगी उसमें रखूँगी। सबसे पहले ये वाले कटोरियों में रख दे रही हूँ भोग के लिए। और बस आप लोग इंजॉय करिए। ये देखिए लड्डू कैसे बने हैं और ट्राई करना, आप लोग भी काफ़ी लोग तो बनाते होंगे, जो नहीं बनाते हैं वो ट्राई करना, बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये आप लोग भी ये प्रसाद ले ले लीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.